आजाब लाजरें, FSI News में आपका फैर मुख्रम है, मैं आपका मुख्मर परोग बढ़ते हैं आज की तालब अबर करूँ COVID-19 का जो केसस राइस होते जा रहे हैं दिन पे दिन, ये बहुत ही खतरनाक बात है और हुकुमत जो है दिन पे निल लापरवाई बढ़ते जा रही है, सबसे पहले तो ये जो कार्पुरेट हास्पिटल्स में जो जुलुम हो रहा, यानि जो बिल्स का जो प्राब्लम आ रहा कार्पुरेट हास्पिटल्स में तो इसके उपर गवर्नमेंट का जिवाया था पंदरा जूल दो हजार बीस के दिन जियो आरटी नंबर 248 जिसमें लिखा गया था कि पर रूटीन वार्ड आइसोलेशन चार हजार रुपए, चार्जास पर आइस्यू साथ हजार पांच सो रुपए, चार्जास पर आइस्यू विद वेंटी लेटर नौ हजार रुपए, तो ऐसे कुछ रेट्स दिये गए थे तीन जो करोना पाजिटिव केसे के लिए प्राइवेट हास्पिटल्स को ट्रीट करने के लिए, तो उमन तो होना चाहिए था कि गवर्नमेंट आफ के अगर इनके पास इस्ट्रक्शर नहीं है, जैसा गांधी हास्पिटल और नीम्स हास्पिटल ये बस नहीं हो रहे थे ट्रीट करने के लिए, तो ये लोग क्या करना चाहिए था कि प्राइवेट हास्पिटल्स को ये बोलना था कि आप कोविट पेशेंट्स का इलाज करो, बिल जो है, चीफ मिनिस्टर डिलिफ फंड में या नहीं तो आरोग केरी में हम देंगे लेकिन हुकूमत हमारे कईसियार साथ जो चीफ मिनिस्टर है, बड़े चानक किया है, बड़े चालू चीज है, तो उन्होंने क्या किया कि क्यूंकि बहुत गालियां सुन रहे थे, अ के बाद में उसको implement कराना ये हुकुमत की जिमेदारी होती है government की जिमेदारी होती है खाली जीओ implement करना ने होता है कुछ दिन से जो private hospitals में जो loot मचीवी है मेरे पास कई bills highway है यानि तीन दिन के अंदर चार दिन के अंदर जो है तीन लाक चालीस हजार रुपए यश्वदा hospital की बी लाई भी है फिर एक max hospital की बी लाई भी है साड़े बारा लाक रुपए की max hospital की बी लाई भी है तो ऐसे कोई भी patient जो covid-19 positive हो रहा उन्हें once अगर private hospital में जा रहा तो पहले तो bed नहीं है बड़े recommend के साथ बड़े जगड़ों के साथ isolation ward में बेड मिल रहा यानि तो ICU में बेड मिल रहा और डेल लाक रुपए daily खर्चा है वन लाक फिप्ती थाउदन रुपीस रोज़ाना खर्चा है इसके अंदर जो है हमारे CM साब बिलकुल ही खामुच है सिटी के MLS की मीटिंग बुलाकर इंचाद मिनिस्टर्स की मीटिंग बुलाकर हास्पिटल वालों की मीटिंग बुलाना चाहिए collector, commissioner of police, all three districts लगते Purator Hyderabad Municipal Corporation को साइवाराबाद, रच्चा कुंडा, हैधराबाद तीनों police commissioners को बुलाना तीनों, तीन district लगते, मेधर 20 में पार्ट है तीनों का जो है collectors को बुलाना हेल्थ मिनिस्टर को, city के पूरे MLS, पूरे MPs, राजयसभा MPs और MLCs मेर डेप्टी मेर, इनको बुलाकर CM साब मीटिंग लेना, लेके हास्पिटल वालों को पापन करना कि अगर कोई हस्पिटल ये 140, ये 248 जियो अगर implement नहीं करा तो मैं वो हस्पिटल का license कैंसल कर दा लूँगा ऐसा नहीं हो रहा, चोर को चुरो, कुते को भोको, माली को शारो तो CM साब तो दे दिये, घरीब मर जा रहा, चोरी करना बागी है घरीबों को सूथ खारां जो है, money lenders, hospitals के बाहर थेर के patient के documents उनके घरों का या उनके आटो है या गाड़ी है तो उसके documents रखके सूथ पे पैसे जाने हस्पिटलों के बाहर finances थेरे वे है, हुकुमत खामूश है सिटी में जो पैंटी सम्मेलेस है और खास तोर पर जो AI MIM है मंजली से टिहाद मुस्लमीन, असद अधिन, अक्बर अधिन ये जो है चीफ मिनिस्टर के तलवे चाटने में इनकी जो है कोई दिन नहीं गुज़ा था केटी आर के फार्म हाउस पर कांग्रेस वाले केस दाले रेवन तरटी उन लगा तो मैटर ही जिन्दक कोड मोल सकते थे, कोड में है मैटर जाओ जाके लड़ों होते है इनू जाके इनू जाके उसको डिफेंड कर रहे लेकिन असद अद्दिन OAC के मूँ को लक्वा मारा हाई बीपी होके इनके मूँ को लक्वा मार दिया ये प्राइवेट हास्पिटल्स के लूट पे नहीं बोल रहे है खुद अपना दावा का ना बन कर लेके बैट गए अब क्या बहाला बना रहे हैं कि गवर्नमेंट हमार पे बिढ़ा सकते हम जिसको चाहिए उसको सीम बना सकते तुम इतने ताखतवर पॉलिटीशन तुम एक असरा हस्पिटल्स देकन मेडिकल का इसका परमीशन नहीं ला सक रहे हैं कोविट पेशन्ट को ट्रीट करने के लिए बताईए क्यों नहीं ला सक रहे हैं तुम अपना हर्पिटल चेंज कर रहा ही ना जाके आज से कुछ दिन पहले बहुत ही जैसा कि आपको याद है के सुरवरम सुदाकर रड़ी मेंबर आप पार्लिमेंट थे नलगुंडे के उन्होंने उनके कोई गाओं के नलगुंडा पार्लिमेंट कांस्टन थी के ये शुदा ह उनको चार लाक रुपए बिल मारे थे और हमारे कियम खान साहब जो मिंबर आप पार्लिमेंट थे राज्य सभा के इम्मे खान साहब कांगरेस के उनकी एहलिया ये शुदा हस्पिटल में गए थे तो उनके साथ भी जो है इंपी रहने के बावजूद उनको कुछ पचास चार्च किये थे तो सुर्वरम सुदाकर रेडी ने प्रेसिडेंट आफ इंडिया प्राइम मिनिस्टर को जाके ये जो प्राइवेट हास्पिटल में लूट हो रही है उसको पर कंप्लेंट देखे पार्लिमेंट कमेटी बिठाए थे वो कमेटी बिठाने के बाद में कई दिन तक हास्पिटल में ये नहीं बढ़ना था आप मामली सी अगर आप जाके ब्लेट सैंपूल कलेक्ट करेंगे या यूरीन का टेस्ट करवाएंगे तो बाहर जो रेट है उसका रेट है था दो सो तीन सा रुपए पांच सो रुपए रेट है ता उसका लेकिन जो हास्प हानों है इसमें जो रेट है था इसर आहा हास्पिटल की बिल्डी नहीं है रपसिटल की जो傷ब। आस्पिटल देखिए सेलार में पूरा काम कर रहे जो ँसे वे आउट पेशन्ट डालगे रखे वे अपडिनट ग último स τις सब्सक्राइब जाएए जी एच एंसी कमिशनर अगर बुला के वोला पूरे सिल्ला का कारोबार बन सिधा यह जी हो कु मालो दो मिनट में मानते जी हो कु तो हुकूमत की नियत नहीं है असाद अधिन ओएसी अकबर अधिन ओएसी दीगर जितने टी आरेस के मिले से सिटी में हैं जो टी डी पी से भी जीत है टी यरेस में जंठ करे सिरीनी वासियादो मिनिस्टर साब है खामुज तेवे हैं महमूद अली हो मिनिस्टर खामुज भी इतेवे है आपके आधर जीतने भी film एस हैं मां से छोड़के टी आरेस के मले से पूरे खामुच हैं पबलिक को लु कि तेजा सही हुकुमत ने बता रही कोविट पॉजिटिव जितने मर रही जितने कैसर से रिपोर्ट हो रही वो सही नहीं बता रही तो मेरी एक गुजारिश है जो भी लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं कि वक्त आ गया है कि इनको डंडा मारने का ये प्राइवेट हास्पि जितने भी प्राइवेट हास्पिटल्स में जो भी ट्रीटमेंट करवा रहे हैं वो मुझे लाके ओरिजिनल बिल देना उनकी ओरिजिनल बिल लाके जैसा ये बिल है देखिया ये जराक्स लाके दिये जराक्स नहीं चलती आप ओरिजिनल बिल लाके दीए दस हास्पिटल् होना मैं जाके अदालत का दर्वादा खटकटा हूंगा बड़े से बड़े वकील को रखूंगा चीफ जस्टिस आफ तेलंगाना या नहीं तो सुपरीम कोर्ट में हम मूव करींगे कि ये जीयों के तहट हास्पिटल इलाज नहीं करवा रहे हैं तो बराय करम जो भी लोग हा हाण मोड़ दूंगा पूरे हस्पिटिलों की याद है ना हिलमेट का कैसा जलुम चल रहा था पोलीयस वालूं का कैसा जलुम बंकरा कैसा हिलमेट पिनाया पूरे पोलीस ओलों को चालानों का हो रहा था का कुछलान मारेकर शार Darren and कचरा नहीं उठ रहा था जब मैं कार्पुरेटर था जब बल्या कमिश्णर का कैसा बैंड माजा माजा आया था याद है ना अब वक्त आ गया मेरे भाईयों मेरा साथ दो अगर आप लोग साथ नहीं दींगे ये छोड़ो ये मरत के जनम में नहीं पैदा हुई असद अक्ब बड़े लीडर की फैमिली को करार पुरेट अस्पिटला परसंटेज दे रहें 50 परसंट बिल माप महीं भी चाहा तो जाके मेरे भी रिष्टेदारों का दो गालिया गुस के अंदर दवा खाने में तो परसंटेज मिल जाता मेरे कूँ मैं नहीं घरीब के लिए करना चाह आज से कुछ दिन पहले लेट के मीटना मदला रहे थे याद है ना आप लोगों को कौन रुकाई शहर में मैं मदू एंपी जाके हाई कोर्ट से इस्टेल आके यह नए मीटना जो चैना के दाल रहे थे उसको रुकाने वाले का नाम अमजद उल्ला का मैं मदू इंपी दोन के टी आर को धक्का देने का वक्त आ गया है तो सिवाए अदालत के इसमें कुछ नहीं कर सकते आप आप मुझे बिल्स लाकर दीगे आप मुझे कॉल करिए मेरे फोन पे मैं आप जहां पर है मेरे लड़के को भेजूंगा मेरे आफिस से लोग आएंगे I need the original bill I request all those who are seeing my video kindly supply me the original bills of the corporate hospitals those COVID patients who are being charged lakhs and lakhs of rupees I will see how these bloody corporate hospitals are charging there will be a one day that they have to treat as per this GORT number 248 I request the general public to cooperate with me मुझे बिल्स लाके देो मैं बैंड बाजा बाजा दा लूँगा ये पूरे हुकुमत के ऐवानों को हला जा लूँगा इटला राजिंदर आजाना हस्पिटलों को KTR आजाना CM KCR निकल के अपने घर से आना आके गरीब को इंसाब दिलाना हाख जो है घर में बैठे तो नह लड़ने से मिलता घर में बाजने से नहीं मचलूम की कोई आहार नहीं सुनता जाओ जाकर हक पे लड़ो ये लव बिल लव 50 अदमी तयार हो 50 P.I.L. डालींगे हम हाई कोट में अलग अलग हस्पिटल के अलग अलग 50 P.I.L. डालींगे हाई कोट सुप्रीम कोट को लाइंगे दस दिन के अंदर रहात दिलाने का वादा मगर आप कॉपरेट करिए अगर आप मुझसे कॉपरेट नहीं करेंगे आप लोग बिल्ला की नहीं दिंगे अकेला अमजदुल्लाखान नहीं लड़ सकता क्योंकि जब आप कोट में जाते हैं तो जिसको तकलिफ होती है वो पेटिशनर बनना पड़ता है लीगल बैटल लड़ने के लिए तयार हूँ आप लोग मेरा साथ दींगे यार जिन्दा सुबद बाई अगर आप हमारा ये वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुलें और अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्टूप पर देख रहे हैं तो बेच को लाइक करना ना पुलें